हलो दोस्तों मैं हूँ हर्श धवन आपका करियर गुरू एक्सपोर्ट एक्सपर्ट की तरफ से फ्रेंड्स इंपोर्ट एक्सपोर्ट बिजनस की तो बाते चलती रहेंगी क्वेश्चन आते रहेंगे मैं जवाब देता रहूँगा पर अब मैं आपको कुछ ऐसी बिजनस के बारे में बताने जा रहा हूँ जो बहुत ही ज्यादा प्रॉफिटेबल है और कहीं भी किसी भी उम्र में ये स्टार्ट कर सकते हैं और बहुत स्मॉल स्केल से आप इसे स्टार्ट कर सकते हैं यानि ये वो business है जिसमें success ratio 90% है, मतलब 90% business successful होता ही होता है, 10% वो कि अगर आप कहीं गलती कर रहे हैं, आपकी location गलत है, आपकी market गलत है, तो शायद chances हो failure के. अगर आप कोई question पूछना चाते हैं, इस business से related ये कैसे set करना है, कितनी investment चाहिए, तो ये सब भी पूछ सकते हैं, मैं एक बार फिर से आपको बतातू, सिर्फ import, export business ही नहीं, उसके साथ साथ education, career, jobs और किसी भी तरीकी के business के बारे में आप हमसे किसी भी तरीकी का question पूछ सकते ह हैं, चाहे वो आपको कोई report चाहिए हो, investment चाहिए हो, machinery चाहिए हो, या जो भी चीज़ आपके requirement है, कुछ भी जानना चाहते हैं, तो अब मैं बताने जा रहा हूँ, सबसे पहले उस business के बारे में, जिसके fail होने के chances बहुत कम हैं, और बहुत अच्छी earning ये आपको दे सकते है जैसे सबसे पहला business है, mobile repairing का, दोस्तों, इस business की demand बहुत अच्छी है, और इसमें आपको customer बहुत अच्छा मिलेगा, देखिए दोस्तों, सबसे पहले इसमें कोई investment ज्यादा नहीं है, एक छोटा सा counter चाहिए आपको, कोई भी market हो, उसमें एक छोटा सा counter चाहिए, start कर लीजे लेकिन एक बात याद रखिए, पहले आपको mobile repairing करना सीखना पड़ेगा, बहुत से ऐसे institute हैं, जो ये काम सिखाते हैं, ये course सिखाते हैं, जाके महाँ सीखिए, इन courses की fees भी कोई ज्यादा नहीं होती, और from the first day आपका ये business शुरू हो जाएगा, और from the first day मैं ये कहूँ कि पह भी मुझे बताइए कि कौन से या कितने ऐसे लोग हैं जिनके पास mobile phone नहीं है, अब mobile phone है, खुद सोचिए, आजकल 24-24 घंटे हम mobile phone यूज करते हैं, बिलकुल से चौफ ही नहीं करते, कोई YouTube के लिए, कोई gaming के लिए, कोई personal use के लिए, कोई WhatsApp के लिए, कोई Facebook के लिए, कोई Instagram क के लिए, यानि यूज होता ही रहता है, अब mobile phone सिर्फ calling के लिए नहीं रह गया है, अब mobile phone हमारी जिन्दगी का एक हिस्सा बन चुका है, अब यह नहीं कह सकते कि हमारी जिन्दगी में basic चीजें सिर्फ रोटी, कपड़ा और मकान हैं, अब रोटी, कपड़ा और मकान नहीं एक और चीज है और वो है internet, और internet कहां से connect हो रहा है, mobile phone के जरीए, अगर एक घर में चार लोग हैं, तो चारों के पास आज mobile है, तो यानि market तो अच्छे होई ना, customer कितना बड़ा है इसका, अब mobile phone है तो वो गिरेगा भी, वो खराब भी होगा, तो अगर गिरेगा या होगा, तूटेगा, तो वो कहां जाएगा, mobile repair कराने के लिए जाएगा, अगर आपका mobile गिरता है, खराब होता है, तो आप सीधा नया तो लेते हैं न, पहले तो यही कोशिश करते हैं कि उसे repair कराऊ, तो आपके पास इतना बड़ा market है, repair कराने के लिए, लोग आएंगे आपके पास काम कर सकते हैं, क्या investment है, देखी, दो से चार हजार रुपे में, ज्यादा से यादा, एक महीने का, दो से चार हजार किराये पे आपको एक छोटा सा counter मिल सकता है, किसी भी shop की छोटी सी जगा, corner की, कहीं की, आपके सामने है, आपने अपनी market में ऐसे देखा होग के लोग बैठे हैं, तो से दो से चार हजार का counter है, skilled आपके पास है, mobile repair करना आप जानते हैं, तो कमाईए, कम से कम income महीने की, खर्चे काट के भी 30 से 40 हजार कहीं नहीं छोड़ेंगे, तो दोस्तों ये कहना गलत है कि हिंदुस्तान में या कहीं काम नहीं है, हमारी नियत है, तो काम ही काम है, अगर आप job business related confused है, तो मैं आप से बोलता हूँ कि हाँ, आप question पूछे, comment box में type करिये, hashtag ask export experts और अपना question पूछते रहें, मैं जवाब देता रहूँगा, उमीद करता हूँ, ये वीडियो आपको सही लगा होगा, अगले वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ऐसे ही, एक business के बारे में, जो आप बहुत small scale से शुरू करते रहें, कर सकते हैं, तो देखना न भूलिये हमारा अगला वीडियो भी, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही मिलता हूँ, अगले वीडियो में, अब तक के लिए, good day.